सर्दी के मौसम में अगर खूबसूरती से जुड़ा सबसे मुश्किल काम होता है तो वो है अपने हाथों की केयर करना, क्योंकि सर्दी के मौसम में ही हमारे हाथ और पाँव सबसे ज़्यादा फटते हैं, ड्राई होती हैं, लेकिन हम उन पर कभी भी इतना ध्यान नहीं देते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं एक हाई रिक्वेस्टेड वीडियो के साथ हाजिर हूँ, क्योंकि बहुत टाइम से इसकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि दी आप हमारे लिए हाथों के लिए कुछ बताओ, हाथ हमारे बहुत काले रहते हैं या फटते हैं, ड्राई हो जाते हैं, तो उसके लिए आज मैंने आपको एक होम रेमेडी बताई है और ये रेमेडी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसे आप अपने हाथों पे लगा सकते हैं, अपने फेस पे भी लगा सकते हैं और अपने पैरों पर भी। तो चलिए देर ना करते हुए हम आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। इसके लिए हमें क्या चाहिए? सबसे पहले हमने ली है यहाँ पर मलाई। तो आप दूध को जब गर्म करके रखते हैं उसमें जो मलाई आती है उसे ली है। मैंने यहाँ पर दो चम्मच मलाई ली है और दो चम्मच मलाई में ऐड की है, है मैंने एक चम्मच चीनी। आप यहाँ पर पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर आ, साबित चीनी ली है। उसको मैं अच्छे से इसमें मिक्स कर लूँगी तो वो बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाती है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है अपने हाथों पर स्क्रब। तो हम अब मलाई और चीनी से बने हुए स्क्रब करेंगे अपने हाथों पर। स्क्रब करने का क्या फ़ायदा है, चलिए वो बताती हूँ। स्क्रब करने से ये है कि आपके हाथों पे, पैरों पे जो भी गंदगी, मिट्टी वगैरह होती है या फिर डेड सेल्स होती है, वो सारी की सारी रिमूव हो जाएगी। हाँ, मैं यहाँ पर ये बात नहीं कह रही हूँ कि आप अगर काले हैं तो ये होम रेमेडी आपको गोरा कर देगी, ऐसा नहीं है। आपकी स्किन में एक अच्छी सी चमक लेके आएगी ये, लेकिन क्या आपको इसे रेगुलर फॉलो करना है। ये नहीं कि आपने एक बार यूज़ किया और फिर छोड़ दिया। आपको इस होम रेमेडी को कम से कम पंद्रह दिन तक तो करना है, क्योंकि हम कोई भी चीज़ अगर इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो क्रीम हो, कोई भी चीज़ हो, उसे हमें कम से कम सात से पंद्रह दिन का टाइम ज़रूर देना चाहिए, तभी हमें फ़र्क दिखता है। तो यहाँ पे मैंने स्क्रब किया है, दो से तीन मिनट तक स्क्रब किया, उसके बाद मैंने अपने हाथों को अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद अब हम तैयार करेंगे अपने हाथों के लिए क्रीम। तो जो क्रीम मैं आपको बता रही हूँ उसे आप अपने पैरों पर भी लगा सकते हैं, उस पर जितनी भी आपकी फटी एड़ियाँ हैं उसको ठीक करेगी, और अपने फेस पर भी लगा सकते हैं। इसमें कोई भी हमने ऐसी हानिकारक वाली चीज़ नहीं मिलाई है जो आपकी स्किन को ख़राब करे। यहाँ पर मैंने लिया है रोगन बादाम तेल। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच बादाम का तेल लूँगी। बादाम का तेल आपकी स्किन को अंदर से मॉइस्चराइज करेगा, आपकी स्किन को फटने नहीं देगा। तो मैं यहाँ पर अपने हाथों और पैरों के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच बादाम का तेल लिया है। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में इस क्रीम को बनाना है तो आप इसमें कम से कम तीन चम्मच बादाम का तेल लीजिएगा। और हाँ, इसे आप पंद्रह दिनों के लिए बनाकर स्टोर कर सकते हैं। आप इसे फ्रिज में ना रखें, रूम टेम्परेचर पे रखें। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच एलोवेरा जेल लिया था, आधा चम्मच वैसलीन लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर सात बूंद ग्लिसरीन की लूँगी, ज़्यादा ग्लिसरीन हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। आप छः से सात बूंद इसमें ऐड कीजिए और उस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गई है और एक बहुत ही फ्लफी टाइप की एक क्रीम बनकर तैयार हो जाएगी। और इसे आप अपने हाथों पर लगाएं, पैरों पे लगाएं, जहां भी आपको लग रहा है कि आपकी स्किन बहुत ड्राई हो गई है आप उसे लगाइए। और आ, आप इस प्रोसेस को नाइट में कीजिएगा। अगर आपको हाथ पे स्क्रब करना है जैसे दिन में कर रहे हो तो आप इस क्रीम को दिन में भी लगा सकते हो स्क्रब करने के बाद। और रात में भी आप इसे अपने हाथों पैरों पे लगाकर सो जाइए। सुबह देखिए आपकी जो स्किन है कितनी सॉफ्ट और ब्राइट नज़र आएगी। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की होम रेमेडी। कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर कोई भी गलती या कमी नज़र आई है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स के ज़रिए बता दीजिएगा। Thank you friends.